मानो, सन्मानो और बलिदान सुरग राष्तान की धोरारी धत्ती रा निवासियोना ना घणी सुभाकावन आये कुछ बलने से पहले में विधान सुभाक के पपन धत्ती को में नमन करती हूँ उनिस्सो बाउन में राष्तान विधान सुभाक का गठन हुआ तोप से लेकर आज तो इस विधान सुभा द्वारा एकहतर बोर्षों का गोरवशली इत्यास रचा गया है इसके लिए में राज्य की प्रबुध जनता को राज्यपाल महदोई को मुख्यमंत्री महदोई को तथा आप सभी विधायकों को हार्दिक बधाई देती हूँ इस अफसर पर में समस्त देशवासियों की और से राज्यतान के सभी पूर्बु राज्यपालों को मुख्यमंत्रियों को विधान सुभा अध्यक्यों और विधायकों के यगदान की स्मरोण कात्ती हूँ राज्यतान के लिए ये विशेज गोरव की बात है कि बर्तमान संदक संग्षत की दोनों सदोनों नी अध्यक्योता राज्यतान विधान सभा के पूर्बु विधायकों को द्वारा की जा रहे हूँ उपराश्ट तिकिकपति के रूप में राज्य सभा के अध्यक्ष श्री जगदीव धनकड़ जी तथा लक्षभा के अध्यक्ष श्री ओम विल्ला जी राज्तान में विधान सभा सद्यश्च रे चुके सम्भिधान सभाद्वारा प्रत्यक राज्यों में विधाई का कि स्थापना सुनिश्चित की गई है इस प्रकार सम्भिधान की धारा एकसो अर्सोर्स धारा विधान सभाओं का गठ्वन कारने का प्राभधान लागू हुआ जैसा की इस सदन के सभी सदस्व जानते हैं सध्यानत्य के बाद 1948 में मश्यों यूनियोन की स्थापना के साथ इस राज्यों के सरुप का निर्मान कार्यों सुरू हुआ जो विभिन्न चरणों में होता हुआ उनिस्षो चोपन में स्टेट रियोर्गरनेशन आठ के अनुसार राज्यों के पुनर गठन तो था अंत में आजमेर के राष्तान से बिलोईक के साथ सम्पन्न हुआ राज्यों के इस एकिकृत तोथा व्यापक सरुप के आधार पर विधान सोभा का सरुप भी निर्धारी थुआ यद्धोपी पहली विधान सोभा वर्ष उनिस सोभाउन में अस्तित्तों में थी सभी समाजीक वर गंत था भोगोली छेत्रों की विधायकों की उपस्तिती के कारण ए विधान सोभा राष्तान के बिभिदोता का सुन्दर प्रतिभिंग प्रस्तुत करती खेत्रपण के द्रुष्टी से राजबान देश का सबसे बड़ा राज्जे राष्थान में जेसलमर के मरुस्थल से लेकार सिरेही के माउट अभू उदोईपूर की जीलों तोथा रोण धंबर के बनांचल में प्रकुर्ती की इंद्रधनुसी छिटा दिखाई देती है ये विधान सबाभवन राष्थान की पारंपरिक स्तापत्य कला का सुन्दर आधुनिक उदाहरव है जोईपूर को युनेस के दारा वाल्ड हेरिटेज सिटी का दर्जाद दिया गिया है विशसक्यों का कहना है कि जोईपूर नगर की निर्माण योजोना वोईदिक स्तापत्य कला पर आधारी थे जिसमें अन्यों सोहलियों का भी सुन्दर समाविस किया गिया है राष्टान के सिर्फोकार और करीगर बेजोड निर्माण कारियों आर हेंडी क्राप के लिए जाने जाते हैं राष्ट्रकति भवन की गणना विश्चों के सबसे प्रभाव सड़ी भवनों में की जाती है मैं आपके साथ एस आजा करना चाहती हुआ कि राष्ट्रकति भवन के निर्माण में लागे अधिकांस पत्थर राष्टान से ही गए थे राष्ट्रकति भवन के सुन्दन निर्माण में राष्टान के अनेक कारीगरों का परिश्रम और कोसल सामिल है जोईपूर कलम राष्ट्रकति भवन के प्रांगण की सभा बढ़ाता है इस तरह जोईपूर कॉलम के माजधम से राष्थान की छबी राष्टपती भवन में आने वाली प्रत्यक ब्यक्तियों तो था उहां रहने वाले कार्य करने वाले सभी लोगों के मोनमस्तिशकों में बनी रहती हैं अधिति को देपता समझने की भारती भवना का बहुत अच्छा उदारों राष्थान के स्नेही लोग प्रस्दूत करते हैं राष्थान में लक प्रियोगीत पाधारों उमारे देश में अभिवक्ति अतिति सतकार को भावना को यहां के लोगों ने आपने बेभार में भी ढाला है राष्तान के लोगों के मोधूर बेवार और प्रकुती तोथा कोलापुरूतियों के मन-मोग आकर्षन के कारौं देश-बीदेश के लोग यहां बार-बार आना चाहते हैं। देवियों और सोजनों, राष्थान के उद्ध्योमी लोगों ने राज्य से और देश से बाहर जाकर बाणिजो और व्यापर की विफिन्द छेत्रों में आपनी प्रभाव सड़ी पेहंचान बनाए हैं, इस प्रकार आप सभी विधायक गोन एक सम्रूत परमपरावाले प्रभाव सड़ी और परिश्रमी लोगों के जन प्रतिनी धी हैं, सभ्योता और संस्कूती के हार आयामों में राष्थान की परमपरा बहुत मजभूती रही हैं, आज से लगभग पंद्र सबर सपहले राष्थान के खेत्रों में ही संस्कूत के महाकवी माघ ने सिसुपा बद्ध नामोक स्रेष्थ महाकाव्यों की रोचना की थी, उनके काव्यों की तुलना महाकवी कालिदाश के काव्यों से की जाती हैं, हिंदी का प्रत्म को भी होने का गोर और राष्थान के चंद बरहाई को जाता है, उनके द्वारा बर्दाई यस को जाता है, उनके द्व प्रुथिविराज रासो को हिंदी भासा का पहला काव्यो मना जाता है। राष्तन की मिरावाई ने भोक्ति सहित्तों को अमुल्यो जोगदान दिया है। महनता तथा लक्तांत्रिक भावनाप और आधारित राज्यो व्यवस्ता राष्तन की भावभुमिक में प्राचिन काल सही बिद्ध्यो मन रही है। महाभारत में आधिवासी समुदायो के एसे गणतंत्र का उल्लेक मिलता है जो पांचुए स्वताब्धी तक अस्तित्तों में रहे थे। एसे गणतंत्र में राष्तान के उत्तरी छेत्र में स्तापीत यधेयो जनजाती का गणतंत्र सर्भतिक प्रसिध्ध है। सभिमान के लिए संगुरा करने की भावना राष्तान की धर्ती के लोगों में कुट-कुट कर भरी हुई है। यही भावना राष्तान के गोरुपसली इतियास का आधार रही है। यहां के बारे में बीरों ने, जोध्धाओं ने, जीन राजाओं के नेत्रुत्त में धर्ती को अपने रक्ष लाल कर दिया, वे राजा भी आपने लोगों से अथा प्रेम करते थे। प्रुथिविराज चोहान, राना सांगा और राना प्रताप, महाराज राना प्रताप जेसे बीरों और अनेक सेनानियों का सर्य भारोत की बीर गाथाओं के सर्लिम अध्धा है। कंधे से कंधा मिलाका युद्ध कंणेवाले बनबसी बीर यद्धा राना पुंजा भील के अमर बलिदान की कहानी मेगवाड का बच्चा बच्चा जानेका। बीर बालक दुधा भील ने महराना प्रताप के आदर्सों का अनुसर्ण करते हुई आपने प्राण समर्पित कर दिया था। जोनोजाती समुदाई के लोगों को एकता के सुत्रों में बांधरे के लिए मतिलाल तेजबान ने एकी अंदलन चलाया था। जिसका उद्धेश एक जुठो कार सोसोन के खिलाप संघर्ष कारना था। सिक्कित समाज के समावसी सिख्था के प्रती संबेदन सिल बनाने के संघर्ष में आपने प्राणों की आहूती देने वाली दंगरपूर की बीर वाला कालिवाई के विशोय में सभी देश वासियों की जानकारी होने चाहिए। समाज सुधारोक और महान स्वादिनता सेनानी गविंद गुरुजी के असंख देश प्रेमी अनुयाई मानगर्न और असंखर में बीर गोती को प्राप्थ हुआ। राष्तान सोहित देश के अनेक छेत्रों में गविंद गुरुजी का प्रभाप्था। मुझे प्रसंता है कि आजादी का अम्रुत महसब के उपलुपधी में हो रही कारियों के माजधम से देश बासियों को मानगोड धाम की गोरुब गाथा के बारे में अबगोड कराया जा रहा है। जनलजातियों सहित राष्टान के सभी समुधायों के लोगों ने देश प्रेम के अनुपम उधारन प्रस्तूत किये है। मेने बिधान सभा में इस विश्वय पर थोड़े बिश्तार में जाकार इसलिए बात कर रही हूं कि हमारे स्वाधिनोता संग्राम के आदर्ष पर ही हमारे सम्विधान के आदर्ष निर्दारित किया गया है। न्याय, सतंत्रता, सम्ता और बंधुता के ये संब्वेधानी आदर्ष सभी विधायकों के लिए मार्गद्वशक सिधान्त होनी चाहिए। स्वध्यनते के बहुत पहले 1929 में बाल बिभाव को समाप्त कान्ये के महान उद्देशों के साथ एक कानुन सेंट्रल लेजिसलेटिव आसेंबिली दोरा पारित किया गया था। मोहिला सोसक्तिकरण तो था समाजीक समावेश का ओ महत्तोपुण अधिनियम बोल चाल में सार्दा एक्ट के नाम से जाना जाता था। क्यूंकि उजके प्रेरणा स्री होरिविलास सार्दा थे। श्री होरिविलास सार्दा राष्तान के निवासी थे। स्वाध्यन तके बाद श्री मोहनलाल, सुखाडिया, से लेकार, श्री भयरोसिंग सेखाबद जेसे जन सेवकोने, संबिधानीक आदर्सों के अनुरुप, राज्यस्तर के कानून बनाने में तथा समावेशियाक और कल्लान करीजो जनाओ को लागू काने में प्रभावी न स्वावेशियाक और जनहीत में कार्य करने की इस परंपरा में मोजबूत बनाना सभी विधायों का कर्तव्यों है, मैं अपने बाणी को बिराम देने से पहले, मैं सभी मानोनियों को कहना चाहती हूं, मानोनियों हम सब केतने भाग्यस्या लिए, मुझे बताया गया ही एराज्य की जनसंख्या साथ क्रोर से ज़्यादा है, जनप्रतिनिथी बिधान सभा के जनप्रतिनिथी केवल 200, माने नियों को जनताने जनत प्रतिनिथी रुप में इस बिधान सभा को भेशते हैं, माने नियों कभी एक बार, कभी दो बार, कभी तिन बार, कभी चार बार, कि जिन्देगी बार बार जनता द्वारा प्रतिनिथी बन कर इस सभा को आके सभा मंदन करते हैं, जनता कितना प्यार करते हैं, इसलिए बार बार आपने चाहती जन्द प्रतिनिथी को बार बार इस बिधान सभा को चून के भेशते हैं, कभी-कभी एतने प्रभावित होते हैं, अपने नेता या अपने प्रतिनिथी का हार चीज को फोलो करते हैं, कभी या स्टाइल, उनके चाल, चलन, चेहरा, उनके ड्रेस, कभी-कभी ऐस से मैंने देखी, जनता को के भी हाथ में बंधे हुए कलाई के कलोर का एक धागा को भी ओफोलो करते हैं, कितने प्यार करते हैं, आसा करते हैं, जिस चीज को माननिय विधायक के अध्यक्यों ने यहां जिगर करते थे, कि आजादी, प्रियम्बल का कुछ पंक्तिया, आजादी बलने का, अधादी, समाजिक आजादी, आर्थिक आजादी, शिख्या लेने के आजादी, ए आजादी का दाइत्य, जन सधानों ने आपनी जन प्रदिनिदी को दिये, एक यूग एक कम्पूटर यूग है, एक यूग मोडर्न टक्नलोजी से चलता है, एक यूग था, जो जन प्रदिनिदी बिधान सुभा में क्या वलते हैं, कभी-कभी अपने पेपरों में ओ देखते हैं, कभी-कभी पेपर भी उनके तक पहुचता नहीं था, लेकिन आज घर-घर तक यहां क्या चल रहा है, मेरे जन प्रदिनिदी, जनता के लिए, मेरे परिवार के लिए, मेरे समाज के लिए, मेरे देश के लिए, मेरे राज्य के लिए, मोहिलाओं के लिए, जुगाओं के लिए क्या कारते ह। देखते हैं, समझते हैं। इसलिए मैं सभी जनप्रतिनिधियां को गुजारिस करना चाहते हूं। चाल चलन के साथ साथ, आचार विचार को जनता के दिशा में, जनता के लिए, जनता के द्वारा क्यों हम आये हैं, इसलिए जनता के देर, देर लिए सोचना चाहिए। और, कि बोल हाम नुहें, में नुहें, में और मेरा को छोड़के हमारा होना चाहिए। कि बोल में और मेरा सोचने से देश का या समाज का या राज्य का उन्नोती सायद नहीं होगा। इसलिए हमेशा जन प्रतिनी दी, जनता के लिए, राज्य के लिए सोचना चाहिए। में और मेरा से उपर उठकार, मेरा देश, मेरा जनता, मेरे लोग होना चाहिए। मुझे लगता है, आप सोब समझता है। आप इहाँ इसलिए बार-बार जनता आपको चुनकाला भेजे है। मुझे लगता है, आने वाला दिन, जो पिसो, जो मुद्दा हमको पता है कि ए मुद्दा हम लोगों के, अभी चाहिए, निड़ोगती आवार, अभी का क्या ज़रूरत है। बर्तमान की जो रचीजे का, उसी हिसाब से, नियोंबरानी का, दाइक्तो जनता ने, जनपती निधी को दिये हैं। आप उसको बना सकते हैं। आपके हाथ में हाथ चीज है। इसलिए मैं चाहूंगी कि आगे चलकर, ये एक्स वाई जेड ने नहीं क्या क्या, लेकिन अपने खुद को पुछना चाहिए, मैं क्या क्या, हम क्या क्या, एक्स नहीं क्या, लेकिन मेरे मुझे दाइत तो दिया गया, जनता ने मुझे दाइत तो दिये, मैं क्या क्या, मैं ये राज थान, नाम सुनके मुझे दिल में एतने भावना आती है कि राजाओं के ये राज तंत्रों तो आभी नहीं है, जिल्दों के तंत्रों है, इसलिए मुझे चुना गया है, मुझे परसेंटेज निकाला जाए तो मुझे पता नहीं कि इतने होगा, साथ क्रोर और दो सो, इतने भरोषा करते हैं, मुझे लगता है, भरोषा लाइक होना चाहिए, मैं राज्टान के समगर विकास तो था, राज्यों के सभी निवासों के सरनीम भविश्यों की मौंगल का मना करते हूँ, राज्टान की विधान सभा के सभी सदस्यों, जोनो कुलान और राज्यों की विकास के लिए निरंत और कारियरत रहेंगे, तो था, संक्सद्य प्रवाणी के गरिमे को बढ़ाते रहेंगे, इसी विश्वास के साथ मैं आपने बाणी को बिराम देती हूँ, जय हिन, जय भ